अरे सुनो, तुम ये कबाम में हड़ी क्यों ने आई? दादा जी मुझे सब कुछ सुनाई दे रहा है कबाम में हड़ी वो मुझे, आप दोनों को छरम नहीं आती मुझे कबाम में हड़ी बोलते हुए अरे तुमारा दिमाज ठीक तो है? तुम अपने पोते को ऐसे बोलोगे कबाम में हटी कहां से लगता है वो तुमें कबाम में हटी अब मत बोलो कुछ भी अब तो मैंने सब कुछ सुन लिया समझ नहीं आ रहा है कि आप ही लोग जिद कर रहे थे मुझे ले जाने की अब मैं आ दे आऊ तो मुझे कबाम में हटी बोल रहे हो हाँ ये हुई ना बात मैं तो चाय कर रहा था तुझे सुनाई भी देता है कि नहीं मैं तुम Cliff क, मैं समझा नहीं दादाजी हाँ अब क्या समझ में आएगा तुझे अब तो तुझे कुछ सुनाई भी नहीं देगा मुझे तो पता ही था कि तू सुबर जूट बोल रहा था अरे दादे जी वो पता है क्या मुझे कुछ कभी कभी सुनाई नहीं देता पता नहीं क्यों ऐसे लगता है जैसे कोई अचानक से वाई लगाता है अचानक से सब कुछ सही हो जाता है मुझे बताएगा कि हुआ क्या था मुझे तो कुछ समिन नहीं आ रही तुम दोनों की बाते अपने आप अकेले केले बाते कर रहे हो मुझे भी तो बताओ मुझे भी तो पत्रा चलना चाहिए न कि आखिर हुआ क्या है अरे जब मैं तुम्हें आवाज लगा रहा था न तो मैंने छोटू को जोड़ जोड़ से आवाज लगाई तुमने तो सुना नहीं मैंने सोचा इसी को काम बता देता हूँ इसने जैसे ही मुझे देखा इसने मुझे ऐसे इग्नोर किया जैसे इसने कुछ सुना ही ना हो मैंने जब इससे पूछा कि तुने मेरी बात सुनी की नहीं तो इसने बोला दादा जी मुझे कुछ नहीं सुना मुझे कुछ सुना ही नहीं दिया आपने क्या बोला दादी दादा जी दूट बोले मैंने ऐसे कुछ नहीं करा घर चाल फिर बताती हूं तुझे यहीं सिखाय तुझे मैंने जूट बोलना अभी तेरी सिखाय तेरे मम्मी पापा से लागाती हूं तब ही ठीक होगा तू